बियोली खबर रहेटे स्टूडियोत मपापुरियर प्रत्थम तु खबर हाउलीट मेजिक सालोकर अतपाली राष्ट्रक हाई पथद ति ब्रभीकी मेजिके महतिया निले ग्रिहरोक्षी ज्वानक। राष्ट्रक हाई पथद कटब बरत ग्रिहरोक्षी बाहीनी ज्वानक। तो अबस्ताता सिले, तेरेक वाते ग्रिहरोक्षी बाहीनी ज्वान जनांग बहुत दूर आनके उद्धा मेजिक सालोके सुस्राई लोई जाए। दिन दुपरते हाउली साडियाली ते घटना होंगुजी चोखुसे और जान बहान आरोखी सोरू पुन मुशु चोखुसे और या जान बहान आरोखी गात दूख दीओ। लाब नाए। कारने खेट्रोट ये सालोक खोकरोर भंदाली रूज कोर भालागे। सालोक खोकरोर नीजोर वीवैक बीवशना थाके निया थाके ते उलुखे पुनूलू काहिब हो परे। जोट निकी तेओ एगोडा की आरोखी जुआ तेओ गिहोड़ोखी आरोखी जुआन अरोखी जुआ फुआ जुआ अरोखी जुआ जुआ ने खाधारन राइजोर की होब। जुआ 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 बिज़े पिर खभात कंग्रेस्टी बिढ़ाय कमोलाइख दे पूरुकास्ट रुबज़त रधार भुआध पोले बिज़े पिर जुग धिले कंग्रेस कर्मिए विज़ेपी जुग्दान हबात हम अर्ठो करों फोई ते निज पॉस्टि ठाक्यल पिधाय कमोला लाइख भी पूर्का स्थ विज़ेपी जुग्दान रावे चंग्रस भिधाय कमोला लाइख भी अजुग देने गांगर्ण फोखो में आज आज एड्रूस देखी बले विजपी जगदान कोड़ाए ते नहां मुल कर्मिक बिजपी जगदान कोड़ाए से विजपी जगदान कोड़ाए ते नहां मुल कर्मिक बिजपी जगदान कोड़ाए ते पौद्यपी जगदान कोड़ाए से त्युटी आभरार कारने विधायों कर्मों के तो किते हैं आजी आही भिजेबित लोग जूगदान कोरिये मैं निश्वीतो आवे कहपारुषे आजीरे जुग्दाने अमार कोरिमगन उतो कहपा खमस्तित तोती कमेव कुनहरप्रा विजजार भोड पहाले आरू किप्पामनला नागोरियार विज़े खुन श्वीतो होल। पहले कर दोत्ये साथ्वीत आरूक कैसी तो आपल पहिंड़ा हिवाय र की बांत यपदीन श कन खेकिट गनौ शीची में श्वीजार्न हैंश। प्रभुष लो ले उसमों अडर्नी जनाया नाया से अन्हें और अपने विड़्ड़ ने जो पिजवार्णु पृफ ते विडिश्वार की बातलो ते लोकॉर। ते विड़्ाइगरा की बातलो जो पृफ ते खी पिए जो दनकोर से रइटा निर्बस नी बतर गोटिक ए हम सब्सक्राइब और में यह एक तान कोई गार्फ काई तो घुट इस दुटाइब से पिज पी आमी गोरीशन दी तुट आ मैं रहा हम बेड गोरीश एमा खाजे इन तूर इन्टर गर्फे मां का जो कुछ टूछ कर में जुगां को लिए पोलिपोर हमोरी गोर्षा मलगर पोर पापरी जोदी देखा जाए जन आजी अधा ने देखा दिश्टा देखा गुई से करिमुन जोर जन बीजीबीर जे हवादार असले जुगदान अबाट भूग इनी कमलाक को देफ पुरकेस्तर हमर्तों के जुगदान को बहुत जोगदान को जेकिन तो बीजीबीर कि ऋिए तेगा करना थैन कि विए। ईंग को भी ईा इसे अधुल अगूज के ही और मया जिए विए व्रती उन्हें को इस अट्या में गया नहीं गाना थाव च्पार आई लिखिप जुगदानकेट ये पसतो जेबार्बार्पट ये पुगधार के जो जो बोडों हसे बिखिवार्ट नायको रसके जो खेल से फेकल गार में तो नैगरघा जोगधानक घंभ ठाड़्ट को फिसा टे घ्साइय हो जेड़ जो जुगदानका येिडिया जैड नागी बिजिए परने दिट्टी हे लिए भार दिटू मंत्री पिज़वागी कोई से जन प्राई पूर घूज पर प्लॉच टो अने कोई आजवागी स्वामी एदिन और पूर्वे जूरहत तथे डिखिसेलू तो कंग्रेस कोर्मी हो कोले राना कुस्वामी नेट्ड़ित त्यों क बिजए पीर जुगजान पुरसिट तो हो अब दो जो अब अधिया तीनि सुक्या बिजए पीर काच्छलत खरबानन्द हुनुआल फुनुआल पॉसे जिला बिजए पीर हांग अथो निखभा विजए पाला निक खभा नंक हो अग अगोपने रहां में किसु लाइब विजुल स्टेफ लाइगे से या अहुसे खुनालोर पोसिते खुर्बानां तो खुनालोर पोसिते या भाख्वन अरंभ हो इसा में किसु पुन पट्या हम पोसर आग पर है राज्जी खमीति रहन्नतम हधान हम पड़क माननियो पुलक गुहाई दागरिया अहं पज्यतन उन्यों निगमर माननियो अधिक्ष तो था लाहवाल विधानवा हमस्तिर प्राक्टन विधायक रिटुपर्न बरुआ दागरिया मरान सायच है टो है टो पुलिखदर माननियो मुखक गज्योभ ही खदुश्य अरूंजुति मरान दागरिया जिलार हवापुति कुहकान तो बड़ा दागरिया जेस्त निता सीउजी दुवे दागरिया भमें सर्मा दागरिया संजव difे शिYou Temple आरू आजी ये हवाद उपुस्थी ठका जिला हमिती विखवववया आरू काज़नी बागर हदिश्य हदिश्य हखल मंडल मर्शा आरू बूथ हमिती कर्मकर्टा हखल जय जय ते आजी ये हवाद उपुस्थी ठका अपना लोग हकुलर पुटी मैं डोलिया हमभाहन ग्यापन करेश। काम करातु हे हुएचे पटिजन भारोतियो जनतापार्टीर काज्य करतार पठाम डाइटोर कर्टेब्ब। और हे काम निस्थारे हटतारे आमी हमपर्ण कुर्बो लाईवो। तिक ए हंकल्प उनेस्था आखिशन और स्वय अप्रिल तारिके हे हमयर पुटिष्ठाप खभापुती अतुल 22 बसपाई डांगरियार नितित्त ग्रहन करा होईशिल और तेतियार प्राय। धरा भाहिक भावे भारुटियों जनता पार्टिये खेमता ठाकोके बना ठाकोके। हडाए रास्टर हके मात्मेतिया आईशे भार्ट ब्रखर पास हजार बसुरिया पुलोनी हईबटा हांस की तिया आइड्डातिक पराम-परा मुल्लोबु तरक्था कुरिया आईशे। हेई महान डलर 2021 गडाकी निस्थाबान करज्य करता है सेवे। आपना दुख हुभाईगवान जेई डल तुए जेतिया खेमता लाख कोड़ी से जनाहार ने जेतिया खेमता ठाकोड़ी से तेतिये होटतारे निस्थारे दिक्खतारे दिर्भतारे आरो खकल के सद्धा भक्तिरे देह्ख्यवा काम करार दिस्तांत मलोग उदारन डांगी दुरियाईशे। ॥भार्डब्रकर जनगने पठमबरबाबे बीजेपी नेटिता दिनें एंधीय सरकार अतुलबेए बासपै दांगरियार धिनोती गथन करिशिल। और हे खमाएटू बाकाउ कैज्योकाल मासील तिन्नेते कोई कैज्योकाल मासील। किन्ट कुनुएटा काज्य कालोते मुल्लो बुढक अपुस करा नासिल। मुल्लो बुढक अपुस कालोते मुल्लो बुढक अपुस करा नासिल। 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 कर दो लो अजिन वाँ प्रण पर दो है द्रुण साय दिन नहीं हों। अजय को सब्सक्रा ठीख कर घुण आ है जिवाकर को लया कुली उला कि अल्ग। यह बन्यों होते हैं में तरह शाँ बदाना आपाई इमान इसमाग्ट रखो अंपाई शेख दोतके हो जो कि आपाई अपाई सुछा आपा और विच्छाकर को नगना आपा व्यों के जो बाहिए हो पोस्तार मारी सिर्गेश्ण थे छाँ कि रहीजा में दोतके हैं थो है मैं नहीं ना मैं ट्याम बेकरेता। प्रभा नाongन के मारी पोई मकुझए। कि अचान्य म्यकंट दी मद लोमनानाई। भंचार चुनमा अशेकिनोभ लिए को आजी डाइस। शनीके मैं मो लाग। पर अजी तृकन नाए तवका जानाए। कि यह परागी तेव Means थे भारागा नाय। पास्ता भावोत्ती। पास्ताभू थेक्म была ज़ाए पास्ताभूाँ भूडब मिल्खेश कि थे पास्ताभूति शकर कि त्यां की कुछ धेला है। आजी तरीकों पुनोर आजी तखरा अदोरी लगो और देखा पाईसे जा फोजी तो उन्सुरत है जे बीजेपी जीचु धोग याईजे कोम पाईसे मुझी दैंगोरी आको पढ़ान मॉंटी होगो अधाय को आजी तरीकों पुनोरी तरीकों आजी तरीकों प्रण। आजी चाहिए जीचु अभाण आजी तरीकों पंद प्रण। अलाप कुसा मानी। वोड़ आप सब्सक्राइब। तरहां कि करो लिए लापन किसे मने जो पही बैदा क्यों है आप पहाँ सोत्व पाई खुआ पही बुद्याओं नचीते चाहिसे। अमी पस्टों आप आपाईसई। आमी अपोर सोझ निदेगा मीघ भार ही। पाई चुझी शॉजे रिंगास कमद से कहे अंग वकरतो nessरो और resonकेक, सुनी सतिगे और स Sumit तो पुरोग दिकोर से कोरी मानोर मॉर्फिन अरु निसाज दकियो टैबलेट रेलारोख्यर हातों ग्रेप्तार हुईसे दूई खरवरा करी क्रमें अली साहे बारु जाहंगीरा लोग जबदों कोडा मॉर्फिन उजन हुईसे एक केजी अरु आरु बजार मुड़ाद मुड़ोगा ओसिममगर हरबला कारीए मोर्फिन रास्थानी एक्स्पैस जुगे धिमापरा्पा लोहनोलू, हरबला कुरब भी सारसे। कार जोरियोते कारू नागोरी कोत्ता नाजाए। कार जोरियोते मुसल्मान होकले भॉय खारू कुनू प्रोज़न नाइबरी मौन्ट बखरले अमिश्या है। कोवीड आ गया हम डेमोकरिक कंट्री में हैं जब किसी सची चीज के लिए गलत फहमी फैलाई जाती है तो जो पार्टी इन पावर होती इसका दाहित्व होता है कि सचाई लोगों तक पहुँचा है। एक ब्रमीत किया गया है ओपोजिशन ने अपनी वाट बैंक जिवित करने के लिए वाट बैंक बनाने के लिए एक ब्रांती फिलाए गई कि CAA से इस देश की माइनोरिटी इसका विशेश करकर मुस्लिम भाईयों बैंनों का मताधीकार नागरीतत्व छिल लिया जाए जाए जबकि है उल्टा CAA से किसी का नागरिक्ता नहीं जाने वाला है CAA नागरिक्ता देने का कानून है सीख, बहुत, जाइन, क्रिस्टन, हिंदू जो सारे भाई तीन देशों से प्रताडीत होकर आए हैं वो सालों से यहां बैठे हैं उनके पास नागरिक्ता नहीं है उनके नाम से संपती नहीं खरी सकते, सरकारी नौकरी नहीं ले सकते किस प्रकार से इनका जिवों व्रतित होगा, एक करोडों लोगों की परेशानी को कॉंग्रेस के पास इसका जवाब नहीं थे वो अपनी वाट बैंक की पोलिटिक्स में ही मस्गूल थे और पूरी ब्रांती फिलाई कि CAA थे देश से मुसल्मानों की नागरिक्ता चली जागी मैं फिर से एक बार नेक बार कर चुका हूँ, फिर से एक बार स्पश्चता करना चाहता हूँ इस देश के मुसल्मानों को डरने की जरूरत नहीं है CAA नागरिक्ता लेने का कानून ही नहीं है, नागरिक्ता देने का कारून है और जहां तक CAA का सवाल है, एक कॉंग्रेस के आजादी के वक्त, महत्मा गांदी, जवाला नेलू, मौलाना आजाद, सरदार पटेल, राजिंद्र बाबू, सबका वादा था कि जो पाकिस्तान, बांगलादेश और अफगानिस्तान से आएंगे, वो सारे सरनार्थियों को हम नागरिक्ता देंगे वो वादा कॉंग्रेस पार्टी ने पुरा नहीं किया, वो वादा हम पुरा करें वो एक प्रकार से नहरू लियाकत पैक्ट का इंप्लिमेंटेंशन है, मगर राहूल जी का ये सारे अित्यासिक डॉक्युमेंट से लेना देना है नहीं, वो चीट पढ़कर बोलने वाले नेता है, चीट में इतनी सारी बाते आती नहीं है केजरिवाल जी, ममता जी, राहूल जी सबका कहना ये है कि जब देश में खुदी नौकरी और खाने पिने की इतनी समस्याएं हैं, तो जब इतने घुसपेटिये और आ जाएंगे तो इनको हम लोग नौकरियां कहा से ये गुसपेटिये नहीं है, घुसपेटिये और सरणा के लिए क्यों नहीं बोलते हैं, क्यों जीबान जुबान सिल जाती है, इसलिए सुल जाती है कि आप अपनी वर्टमेंग को हट करें, सरनार्थी जो होता है वो प्रताडीत होकर यहां अभी मैं आपको बताता हूँ, अफगानिस्तान में निजाम मदला, सारे लोग इन बाई, पवित्र गुरू ग्रंट साब को लेकर यहां है, क्या करें उनका? वो गुस पेठी है क्या? हर सीख बाई बेन का इस देश पर इतना ही अधिकार है, इतना मेरा और आपका है, इसको गुस पेठी करार देना ठीक नहीं है, और जहां तक नौकरियों का सवाल है, वो इसको अधिकरुत नागरिक बनाना है, उनको अपना मानना है, इसको इस भूमी का हिस्सा बनाना है, जो उनका अधिकार है और इस तरह से देश को बांटने की बातें नहीं करने चाहिए US State Department और US Ambassador ने भी CA पर टिपणी किया क्या कुछ कहना चाहेंगे उसके बाले मैं मानता हूँ कि उनको पूरी तथ्य की जानकारी नहीं होगी भारत सरकार का विदेश मिभाग इस पर मैं जादे टिपणी नहीं करता परन्तु मैं इतना फमली कहना चाहता हूँ नागरिक तक किसको देनी यह मेरे देश का अधिकार है और यह अधिकार में कोई दखाई सबसे पहला सवाल जो मैं आप से पूछना चाहूंगा कि इस बार का जो माहौल है 2014 में मोदी जी के एक बड़ी वेफ थी लोग सीट प्रेडिक्ट कर रहे थे कि जीतेंगे कितने से जीतेंगे 2019 में भी बाला कोट हुआ उसके बाद माहौल बदला और एक लोगों ने फिर प्रेडिक्ट करना शुए बाला कोट के पहले से ही माहौल भाजपा के पक्स में था और हम जीतने वाला पर इस बार अमिज जी इस बार तो कुछ अलगी नंबर और आक्ड़े आ रहे हैं तीन सौ सक्तर एक बहुत बोल्ड आपने टार्गेट लिया है चार सौ पार NDA के लिए तो इस बार वेव इलेक्षन देखते हैं आप इसको क्या कारण है कि आपको एक कॉन्पिडेंस है कि तीन सौ सक्तर सीटे मिलेंगी बीजेपी को दिखें ये दस साल है दोजार चौदा से चौबीस के आजादी के बाद के 75 साल में जब भी देश का इतियास लिखा जाएगा मोदी जी के सासन के ये दस साल स्वर्निम अक्सरों से अंकित होने वाले हैं ये दस साल में भारत की जनता अनुभाव कर रही है एक देश की नई पहचान समगर विश्व के सामने खड़ी हुई है देश का हर नागरी सनमान के साथ कहता है कि हाँ मैं भारती हूँ घर्व के साथ कहता है हाँ मैं भारती हूँ और दुनिया में जहां जहां भी भारतीय पासपोर्ट के साथ कोई भी जाता है इसका बड़ा सनमान होता है ये दस साल में विकास की प्रक्रिया से पून तया कटे हुए 60 करोड गरीब जिनको 70 साल की आजादी के बाद भी बैंक एकाउंट नसीब नहीं हुआ था घर में टॉइलेट नहीं था घर में गैस नहीं था घर में बिजली नहीं मिली थी नल से पानी नहीं मिला था खाने के लिए बड़ी मसकत करनी पड़ती थी स्वास्त की सुविधाय नहीं थी ये 10 साल के अंदर ही सिर्फ 10 साल के अंदर हरे एक को बैंक एकाउंट हरे गर में नल से जल हरे गर में सोचालय हरे गर में गैस और 60 करोड लोगों को पांच लाग तक की स्वास्त की सारी सुविधाय पूरी की है और हर गरिब को प्रती व्यक्ति प्रतिमा पांच किलो अनाज आज फ्री ओप कोश्ट मिल रहा है एक प्रकार से ये साथ करोड लोगों को भारत के अर्थतंतर के साथ जोडने का काम नरेंदर मोदी जी ने किया ये दस साल के अंदर ही देश जीसकी बड़े समय से रह दिखता था कि भारत अपने अर्थतंतर को दुनिया की तालिका में बहुत आगे पहुचा है अटल जी ग्यारवे नंबर पर छोड़ कर गए थे अर्थसास्त्री मनमाण सिंग जी ने 10 साल में 11 का ग्यारवा मेंटेंड किया और मोदी जी ने 10 साल में 11 नंबर से पांचवे नंबर पर पहुचा है और मैं आज आपके कारेकरम के माध्यम से देश की जनता को कहने आया हूँ ये मोदी गेरेंटी है तीसरे कारेकल का आशिरवाद देदीजे हम तीसरे नंबर की आर्थिक ताकत दुनिया की बन कर रहे हैं मात्री होक्तित को कुनो होक्तित डांगर हो बनवारे देखार स्वाधिन और पीसोट मोदीय मोहिला होकलो खनमान दिसे मोहिला होकलो बावे होंगराइक कोन वेबस्टा कोर से मोदीये मिधान अबार रोह खनमान दिसे बली मौनटबो कोर से अमिशा है एक शक्ति है जिसके खिलाफ वो लड़ रहे हैं और उसको मोदी जी ने उस पर हमला किया और कहा कि ये नारी शक्ति का अपमान है इसको आप कैसे दिखते हैं दिखे उनको ना हमारी परमपराओं का जानकारी है ना हमारी परमपराओं का सनमान है सक्ति का कंसेप्ट हमारे देश के अंदर सालों से दस अजार साल से मात्रु सक्ति को सबसे बड़ी सक्ति मना गया है मा के असिर्वाद से कोई बड़ा असिर्वाद हो नहीं सकता बहन के प्यार से स्नेह से बड़ा कोई प्यार हो नहीं सकता उनको मालूम नहीं है क्या बोल रहे हैं मोदी जी के साथ इस देश की मात्रू सक्ती चटान की तरह खड़ी है और राहूल जी के कहने से कोई फरक नहीं पड़ता और मैं तो अभी दो-तिन दिन में जितना भी फिल्ड में बात हुआ है सभी जगे से देश भर की महिलाओंने ठाना है कि सक्ती का परिचय इस बार राहूल गांदी को जरूर कराना चुनाव में यह मैंने सब जगे से पाया है और मैं देश की मात्रू सक्ती का भी आहवान करना चाहता हूँ कि नरेंद्र मोदी जी ने आजादी के बाद देश की महिलाओं के कब से अकांग साथी कि निती विशेक नेने करने में और देश के कानून बनाने में देश की माताओ बेहनों की हिस्सेदारी हो और वो मांग कोई पूरी नहीं कर पाया नरेंद्र मोदी जी ने 33 प्रतिसत आरक्षन संसद में और विधानसबा में माताओ बहनों को देकर सक्ति का सनमान किया है और इस संसद के बाद 20 वी संसद जब आएगी तब आप देखना 33 प्रतिसत माताओ बहने अंदर बैठी होगी पूरी दुनिया देखेगी भारत की माताओ सक्ति की सक्ति क्या है और उसका सनमान कैसे हो सकता है राहूल गांदी ये सारी चीजे नहीं समझ पाएगी अपोजिशन का कहना है कि एडी की रेड हो इंकम टैक्स की रेड हो सीबी के आए की रेड हो वो हरबन अपोजिशन लीडर्स पर ही क्यों पड़ती है भारती जन्ता पार्टी की लीडर क्या सब साफ सुत्रे ये एकदम सफेज जूट है मैं देश की जन्ता के सामने कहतना चाहता हूँ मोदी जी के प्रद्यान मंत्री बनने के बाद काले धन पर कठोर कारेवाही हुई है इडी काले धन पर कारेवाही कर रही है और इडी ने जितनी भी संपतिया कुर्क की है उसमें से 5 प्रतीसत ही रादनिती दलों से जुड़े हुए लोगों की है 95 प्रत्सत काले धन वाले की है ये भी काला ही धन है मगर वो ऐसा चाहते है व्यवस्ता जिसमें रादनिता पर कोई कारेवाही ही न हूँ मैं आपको उस प्रत्सता से बताना चाहता हूँ कि 95 प्रत्सत कारेवाही ऐसे लोगों पर हुई है जो रादनिती से जुड़े हुए ही नहीं और ये बिल्कुल सरासर और ममता जी के मंत्री के ग़र से 51 करोड रुपिया मिलता है कॉंग्रेस के सांसट के गर से 355 करोड मिलता है दस मशीन SBI की गिनते-गिनते ठक जाती है, गरम हो जाती है और ये कहते हैं कारेवाही न कारेवाही का सवाल मत उटाओ सांसत के घर से 35 करोड कहां से आया हो सबसे बड़ा सवाल है ममता के मिनिस्टर के घर से 55 करोड कहां तक बड़ा सवाल है क्या समंगते हो जनता click नहीं लटो की घढ़ियां भरने कि लिए metador लाने पड़ते एक metador चोटा पड़ गयाह साथ को चार बजे लाना पड़ा, ये कहां जाने वाला था पैसा है, राहूल बाबा बता सकते हैं देश की जनता को, ये 355 करोर जो कॉंग्रेस के सांसत के घर से पकड़े किसके, इसका जवाब देना चाहिए उनको, और बाद में ED कारेवाही नहीं करे, ऐसा नहीं होगा, जो पोजीशन में थे, धेर सारे PIL लगाए थे, आपके खिलाप, आपकी सलकार के खिलाप 12 लाग करोड के गपले गोटाले ब्रश्टाचार किये थे, 22 PIL हुए थे, 22 PIL में से 35 में ओर्डर हुए थे, और आपकी ही सरकार ने आपके खिलाप FIA रजिस्टर करने पोई, अगर हि अंग्रेश पाटी लोगों की आँख में धूल जोकने के लिए ब्रहमित करने के लिए कह रही है, वास्तविकता है, 23 साल से नरेंडर मोदी जी मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री रहे, उन पर 25 पैसे का आरोब देश में आज तक को ही नहीं लगा है। साइट निर्बासन पाती जमू कस्मीर पाखी गोनात अंडरोफवाद दिया बुली, मौन्त बगोरले शाहें। एनसी निशनल कॉन्फरेंस और पीडिपी ये तीन परिवारवादी पार्टियों ने वहाँ पर लोगतंत्र को पनपने नहीं दिया। आजादी से अब तक वहाँ पंचायच चुनाव नहीं। कस्मीर की जन्ता को लोगतंत्र से महरूम रखा, सम्विदानिक अधिकारों से महरूम रखा और अपने कैंद्र सरकार की स्कीमों से महरूम रखा। उनको दंड दिजिए, लोग तंत्र को मजबूत कर दिए, भारतिय जनता पार्टी को वाट दिजिए, जिसको देना है इसको दिजिए, परन्तु गाटी में एक बार ये तीन परिवारवादी पार्टियों को सबक सिखाना चाहिए. कश्मीर में चुनाओ कब होंगे? ये मैंने आप से सवाल बहुत बार पहले भी पूछा है, इस बार बोला गया कि पैरा मिलिटरी फोर्सेस की कुछ कमी है क्योंकि नैशनल इलेक्शन्स हो रहे हैं तो नहीं हो पार, तो इसका मतलब जल्दी होने चाहिए. आप लोगों का नारा था कि मंदिर वही बनाएंगे, वो आप लोगों ने बनवाया प्राण पूतिष्ठा हुई. एक और नारा है जो है, अभी तो ये जहांकी है, काशी मतुरा बाकी है. तो क्या ये अगले उसमें पांच साल में देखने को मिलेगा? वो का मोदी जी ने पांच साल में भी कर दिया, सुप्रीम कोर का फैसला भी आ गया, भूमी पुजन भी किया, और 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा करकर प्रभु स्री राम को अपने भव्य मंदिर में बिराजित करने का काम भी नरेंद्र मोदी ने कर दिया. और मैं मानता हूँ कि जो द्रस्य है वो क्षण है, दस हजार साल का क्षण है मेरी बात याद रखना, दस हजार साल तक न किवल भारत, दुनिया इस क्षण को भुला नहीं पाएगी. और ये बहुत बड़ा लोगतंत्र का उदार्ण है, क्योंकि भारत में हिंदू मैजोरेटी में होने के बावजूद भी 75 साल तक हमने राह देखी, कि हमें कौर्ट ओडर करे, उसके बाद ही हम मंदिर बनाएंगे, और पूनत तरह समवेधानिक रूप से, कौर्ट के ओडर स भारत और गुरब गुती भीशती, यार खन्माल, स्ट्रोंग माने माइथान स्टील बिटेनिया न्यूटी चाल लगे की बिशार्या केनुका पार्थेक भुद्दान दीबा, हकलो बिला कथा बतीम, और ते आहक मुर्फाइचा जात्ता आराम बो करू बार्वेबर अमी आहीं अपशित है से ग्वफूर बाकोई ड़नली गांपन सायता दमोहेचा जातास्ताँ हैंका फड़ान जनाता पाइसो, अभूनार सोले आईसो कि अधिक अधिर्शיה पीप गुड्य फोटा आप जोगतों लोगो सण तो है। पोदुल है. कर दोडिकी पी एम केसे ना पर और आए पी एम जी आ घर पार फोड़ी खोकलु अखोकलु तॉलने कुनु रिख्यावनु बात पूला नाइ भूस्चित अमा भाज्य जन्ता पार तीर पाथी दत्त दागूडिया प्राइ एक लाफ भूड़ा जॉय जुक्ट कोड़ी गोव दराउं उदालगरी खोमोसीत एएडियोफे बिपेफ़ खोमोर्थन जनुर पीसोते एएडियोफे धनबाद जनाले बिपेफ प्रधान हाग्रामा मोहिलारिये कोक्रा जार दराउं उदालगरी उपोरी ग्वाहती बर्पेटा अरुखुनीत पुरत पार्थी दिपो बुदी आजी नुसल पुरत मंतरपो कुरिले हाग्रामा मोहिलारिये को जा कुर्णी बुदी ऑर मुदीन जनाले जनाले जनाले। दोरों गोदाल गुरी खेत्रत या युगिवे आमां कोमठर जिभोगीली कोई से विलाट भाल कोता आमें धोएन बादी से नेट्रो केटिनार राइसिंग भारत हनमेलाउन देहरो जुगर खुईते मोदी जुगर टुलाना एज जय संकरर नेट्रो जुगर बीर पुजार प्रा देख बाखे कातोरी एहिबला अभान जनाले बोई देखी परिक्रमा मंत्री गोडा के Mr. Modi has put that kind of propaganda to rest, he has contested it very very effectively You have not had a Prime Minister of this country who has so visibly associated anything national with what you would call regional issues I mean it could be you know the fact that we have taken foreign policy out there, the fact I mean even the Parliament, the single issue, the fact he did Kashi Tamil Sangamam or in fact also you know Tamil Saurashtra. So he has taken enormous pains to actually counter that kind of propaganda which has vitiated our politics for many many decades and my senses today you are getting that traction. My next question is in two parts, first part I know you will dodge but I am still going to ask but the second part is a little more weighty. The first part is are you contesting the upcoming Lok Sabha election? Second part. The second part is does it make a difference in your you know, you know, Practitioning of foreign policy if you are an elected politician as opposed to one who is nominated to the Raj Sabha? You know it is a hard one because if you look at the previous foreign ministers of India you have had a mix. You know many, I mean my immediate predecessor Shishmaji was from Lok Sabha and many of her predecessors. So it is like it is a mixed issue. The fact is in you know, today certainly speaking from a BJP perspective, I can tell you how much focus there is on constituency, on ensuring delivery, on making sure that last mile that leave no one behind message goes through. So when I look at my, you know, I am a parliamentarian of five years juniority. So I am still a relatively new person and therefore I am very curious how, how, how do, does that peer group work? And I, I look at the, especially the effort which Lok Sabha MPs put in and it is, it is staggering. I mean it is not by the way that the Rajya Sabha MPs have a ball. I mean because certainly where the BJP is concerned, I mean you have governance responsibilities, you are party responsible. I mean you are, you are on, really it is a 365 day kind of calendar. But, you know, there is always that balancing your, your focus and attention with what are foreign policy issues with other responsibilities that you may have. It may be Lok Sabha, it may be something else as well. You know, you had ministers who were not Lok Sabha members, but who as foreign ministers had many other sort of responsibilities to do. So, you are not answering the first part? No. No. No, but since you said that the BJP gave so much attention to constituencies, is there a preferred constituency that you would like to fight from if the party asks you to? No. I think the, when I said I wasn't answering the first part, it, you know, bowling a googly still makes, it doesn't mean the ball is going to be played. . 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 आज की जो यह चार्चीट आपके सामने आई है ये सिरफ इंडिया अलाइंस और कॉंग्रेस पार्टी की अकेली की चार्चीट नहीं है ये आसाम की जनता की चार्चीट है ये नौजवानों की चार्चीट है ये महिलाओं की है किसानों की है ये उनने एक चार्चीट तयार करी है आज आसाम की जनता सवाल पूछ रही है तो मैं आपको निवेदन ये करने के लिए हाजिर हूँ दिल्ली सरकार का तो आप सब कारनामे जानते हैं जिस तरह से बड़ी-बड़ी कंपनियों को पूरा देश विजम ने बेचा आज चाये बागान की बात हो चाये जमीनों की ऊपर भूमाफिया की बात हो हर चीज के ओपर जिस तरह से करप्शन हुआ है ऐसा कोई नहीं है कि जो काम होता है चाये यहां फ्लायोवर बनता है तो उसके उंपर उसके अंदर भी सरीया काँ से आता है वो भी आप सब मों को मालू है और सबसे बड़ी बात तो आप सोचिए कि पूरे देश के अंदर भारती जनता पार्टी ने गव माता को एक बहुत बड़ी एक गव माता जरूर राचीन समय से एक देश का बहुत उसको पूजने मानते हैं लेकिन भारती जनता पार्टी ने जिस तरह से गव माता को पूजा जुनाओ के अंदर इस्तमाल किया आज वह वही गव माता में को दूसरे देशों के अंदर भेज कर सिंडिकेट के रूप में काम कर रहा है या आप सब जानते है कान से ऐसे मंत्रिय Minecraft के काम कर रहे हैं